Hello everyone, आज हम Law of torts का जो केस डिस्कस करेंगे वो मेडिकल नेग्लिजेंस पे बेस्ड है और इन केसेस को हम Consumer protection act में इस केस को हम रेफर कर सकते हैं क्योंकि मेडिकल नेग्लिजेंस पे बेस्ड है और यहाँ पे ऐसे केसेस में जो पेशेंट होता है वो Consumer protection act में एक कंज्यूमर की तरह भी ट्रीट किया जाता है। तो इस केस में क्या होता है, पेशेंट जीवन लाल होते हैं, जब उनके बेटे उन्हें हॉस्पिटल में लेके जाते हैं, उनको बहुत ज़्यादा ब्रीथिंग प्रॉब्लम होती है, तो जब उन्हें हॉस्पिटल में लेके जाया जाता है तो उनको पहले तो उनके जो बेटे होते हैं वो डॉक्टर को बुलाते हैं, तो डॉक्टर थोड़ी देर में आते हैं। उसके बाद जैसे देखते हैं बहुत ज़्यादा ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो रही है तो वो गैस सिलेंडर वहाँ पे अवेलेबल नहीं हो, पहले जो लगाते हैं गैस सिलेंडर उसमें थोड़ी गैस होती है वो जो ख़त्म हो जाती है, लेकिन उनको जो ब्रीथिंग प्रॉब्लम फिर बहुत ज़्यादा होने लगती है तो डॉक्टर को बुलाया जाता है, वो पंद्रह बीस मिनट में आते हैं और वहाँ पे गैस सिलेंडर अवेलेबल नहीं होते। और जब गैस सिलेंडर ढूँढने के लिए भी जाया जाता है हॉस्पिटल में ही तो वहाँ पे अवेलेबल नहीं होते और डॉक्टर भी बहुत ज़्यादा लेट आते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है कि उनकी ब्रीथिंग प्रॉब्लम वो एकदम से शांत हो जाते हैं। उसके बाद जब थोड़ी देर बाद डॉक्टर आते हैं, दूसरे डॉक्टर आते हैं, तो वो डॉक्टर उनको डिक्लेयर कर देते हैं कि इनकी डेथ हो चुकी है। तो ऐसे में इनके जो बेटे होते हैं यहाँ पे वो डॉक्टर Jacob Mathew जो कि अपेलेंट है इस केस में, आ, तो वो डॉक्टर Jacob Mathew के अगेंस्ट सेक्शन 304 ऑफ IPC जो है वो क्या करते हैं, सेक्शन 304 के ए क्लॉज में वो क्या करते हैं, इनके ऊपर केस करते हैं, एफआईआर करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि अब जो उनके डॉक्टर Jacob Mathew के लोअर कोर्ट क्या करती है, डॉक्टर Jacob Mathew के अगेंस्ट डिसीजन सुनाती है, फिर वो एज अ अपील आगे करते हैं, एज अ अपीलेंट आगे अपील करते हैं। अब यहाँ पे वो क्या कहते हैं, सबसे पहले तो Jacob Mathew का ये कहना होता है कि जो भी कंप्लेंट इनके अगेंस्ट की गई है वो एज पर सेक्शन 482 CrPC जो कि हाई कोर्ट को इनहेरेंट पावर देता है, उसके थ्रू वो कहते हैं कि इस कंप्लेंट को क्वैश कर दिया जाए क्योंकि यहाँ पे हमारी कोई ऐसे इंटेंशन नहीं थी कि हम उन्हें मारना चाहते हैं और ये हमारा कोई इंटेंशनली एक्ट नहीं था। तो इस केस में कोर्ट कुछ प्रिंसिपल्स जो हैं उनको देखता है। सबसे पहले तो दोनों के बीच में डिफरेंसेस, यहाँ पे क्रिमिनल लॉ और सिविल लॉ में दोनों में नेग्लिजेंस को गलत गलत तरह से, सॉरी अलग अलग तरह से ट्रीट किया जाता है। जैसे कि सिविल में क्या होता है कि लाइबिलिटी होती है, जो लाइबिलिटी होती है वो कितने डैमेजेस डैमेजेस कितना हुआ है इसके बेसिस पे डिफाइन की जाती है। और यहाँ पे जो क्रिमिनल लॉ में क्या होता है कि जो डिग्री ऑफ नेग्लिजेंस है और जो अमाउंट है, जिस अमाउंट की आप नेग्लिजेंस कर रहे हो, ये नहीं कि जो रिजल्ट आया है, जिस डिग्री के जिस अमाउंट की आप नेग्लिजेंस कर रहे हो उससे आपकी लाइबिलिटी डिफाइन होती है। तो यहाँ पे इस केस में जो है कोर्ट कहते हैं ये क्रिमिनल लाइबिलिटी नहीं है, ये एक सिविल लाइबिलिटी है, ये नेग्लिजेंस है। यहाँ पे डॉक्टर की तरफ से, मेडिकल डिपार्टमेंट की तरफ से यहाँ पे नेग्लिजेंस है, जैसे कि हमने इससे पिछले वाले केस में भी देखा था, पिछली वीडियो के इस केस में आपने देखा होगा। आ, ये इस केस का नाम है, यहाँ पे मैं आपको स्लाइड दिखाती हूँ।
पिन्नामेनेनी केस, इस केस में भी कोर्ट ने ये प्रिंसिपल जो है वो बताया था कि रिक्वेसाइड नॉलेज अगर आप मेडिकल फील्ड में हैं या किसी भी फील्ड में हैं तो आपके पास उसकी सफिशिएंट नॉलेज होनी चाहिए। तो यहाँ पे इस चीज़ को बोला गया और इसके साथ नेग्लिजेंस बाय प्रोफेशनल की बात की गई कि ये प्रोफेशनल नेग्लिजेंस है, ना कि क्रिमिनल नेग्लिजेंस है। और इस केस में कोर्ट ये कहते हैं कि ऐसे केसेस में आप जो है ipc के सेक्शन 304 क्लॉज ए में नहीं जा सकते हो। ये ऐसा नहीं है, इसमें आप क्या कर सकते हो, इसमें आप क्या करोगे, यहाँ पे ना जाके ये एक टॉर्ट कमिट हुआ है और ये टॉर्ट के अंडर लाइबल हो सकते हैं या नहीं भी हो सकते, वो अलग चीज़ है, लेकिन ये सिविल केसेस में नहीं हो सकता। इसके साथ यहाँ पे एक केस और हमारे लिए समझना ज़रूरी है जो Jacob Mathew की तरह ही है, क्योंकि Jacob Mathew के केस में यहाँ पे दोनों चीज़ों को बताया गया और इसके साथ रेस इप्सा लोक्विटर के कॉन्सेप्ट को भी हम यहाँ पे देख सकते हैं कि काफ़ी चीज़ें क्लियर है मेडिकल के तौर पे हमें यहाँ पे उनकी किससे दिखाई दे रही है नेग्लिजेंस, क्योंकि ऐसा होता नहीं है कि हॉस्पिटल में डॉक्टर अगर, अगर जो पेशेंट है वो एकदम उसको ब्रीथिंग प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा तो डॉक्टर पंद्रह बीस बीस मिनट लेट आए, ऐसा नहीं होता है। और यहाँ पे अगर हो भी तो पूरे हॉस्पिटल में गैस सिलेंडर का ना होना, तो यहाँ पे इस तरह के जो चीज़ें हैं वो मेडिकल नेग्लिजेंस हैं और उनको यहाँ पे आप क्रिमिनल नेग्लिजेंस के तौर पे ट्रीट नहीं कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे Malay Kumar Ganguly वर्सेस Sukumar Mukherjee का केस है, ये 2010 का केस है। तो इस केस में यहाँ पे इसी से रिलेटेड है ये जो हमने पिछला केस देखा है, duty to disclose risk involve. जो रिस्क अगर आप किसी पर्सन को मेडिकली ट्रीट कर रहे हो और इफ़ यू फाइंड समथिंग कि क्या हो सकता है वो रिस्क क्रिएट कर सकता है सामने वाले आपके पेशेंट के लिए, तो you must inform, you must inform him her, आपको उसे बताना होगा, उसको डिस्क्लोज करना होगा रिस्क को, उसको या उसके फैमिली मेम्बर को। और इसके साथ यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट कुछ बातें कहते हैं Malay Kumar Ganguly केस में, ये बातें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट का ये कहना होता है कि जो केस का स्टैंडर्ड है, standard of case medical professional में, वो ये है कि जब आपको ड्यूटी आपकी क्या है कि आप पेशेंट को रिस्क के सीरियसनेस के बारे में पूरी तरह से डिस्क्लोज करोगे कि जो भी यहाँ पे आप अल्टरनेटिव यूज़ करोगे या आप जो भी मेडिसिन यूज़ करोगे, आप जो भी ट्रीटमेंट करोगे, उसके क्या-क्या इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, तो आपको वो सब चीज़ें डिस्क्लोज करनी है। अगर आप ये सारी चीज़ें डिस्क्लोज करने में असमर्थ होते हो, अनेबल होते हो, तो ऐसे केसेस में क्या होगा कि आपकी मेल प्रैक्टिसेस मानी जाएगी, आपके मेडिकल, अ, स्टाफ की या आपके हॉस्पिटल की किसी भी चीज़ की, अ, ये क्या होगी, ये मेल प्रैक्टिस होगी। और इसके साथ ही यहाँ पे जो नेग्लिजेंस है, ये एक नेग्लिजेंस कॉन्स्टिट्यूट करेगा, एक रेशलेस, अ, एक्ट कॉन्स्टिट्यूट करेगा, बट टॉर्ट में करेगा। ये सेक्शन 304 क्लॉज ए ऑफ ipc में नहीं करेगा। तो इन दोनों केसेस में कोर्ट ने यही हेल्प किया कि जो मेडिकल नेग्लिजेंस का कॉन्सेप्ट है उसमें आप क्या कर सकते हो, वो एक टॉर्ट क्रिएट, ये टॉर्ट होता है, ये क्रिमिनल लॉ में इंक्लूड नहीं होता है। Thank you.